सोनाली और इंदर एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और वो दोनों लव मैरिज कर लेते हैं। सोनाली के ससुराल वाले बहुत अमीर होते हैं। उनकी खुद की राशन की दुकान होती है, लेकिन अमीर होने के बाद भी उनमें जरा भी घमंड नहीं होता। ये लो सोनाली बहू, ये तुम्हारे लिए शगुन के गहने और ये खूबसूरत सी साड़ी पसंद आई ना तुम्हें? हाँ माँ जी, ये तो बहुत ही सुंदर साड़ी है। मैं इस साड़ी को पहनने के बाद इसका एक बढ़िया सा लहंगा भी बना सकती हूँ। मतलब ये तो क्या कह रही है बहू, मैं कुछ समझी नहीं। अरे कुछ नहीं माँ जी, वैसे इन गहने और इतनी खूबसूरत साड़ी के लिए थैंक यू सो मच। चलिए मैं आपके लिए गर्मा गर्म मसालेदार चाय बनाती हूँ। ठीक है बहू। पुष्पा एक बड़े से बक्से में घर के सारे पुराने कपड़े अपनी काम वाली को देने के लिए निकाल रही होती है। तभी वहां पर सोनाली आती है। अरे ये क्या माँ जी, आप ये सारे कपड़े कहाँ ले जा रही है? कहीं ले नहीं जा रही बहू, मैं इन्हें काम वाली शांताबाई को दे रही हूँ। इसमें इंदर के पापा के पुराने कपड़े हैं, इंदर के कॉलेज टाइम के शर्ट और टी शर्ट, और मेरी भी काफ़ी पुरानी साड़ियाँ हैं। ओफो माँ जी, आप भी ना खामखा इन्हें शांताबाई को दे रही हो। तो इन पुराने फटे हुए कपड़ों का मैं क्या करूं? क्या इनका आचार डालूं? <laughs> वैसी बात नहीं है माँ जी, आपको मैं वो बात कहकर नहीं बल्कि करके दिखाऊंगी। बस ये सारे पुराने कपड़े आप मुझे दे दीजिए। सोनाली को हमेशा से ही टेलरिंग का बहुत शौक होता है। वो उन सारे पुराने कपड़ों को अलग ढंग से काट कर एक नया सा डिजाइन बनाती है। शर्ट और पुराने कुर्तों को काट कर उनसे ब्लाउज और टॉप बनाती है और अपनी सास की पुरानी साड़ियों से वो अनारकली ड्रेस और लहंगा बनाती है। ये सब देखकर उसकी सास, ससुर और पति तीनों के तीनों आश्चर्यचकित रह जाते हैं। वाह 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 बहुरानी, तुमने तो ये कमाल ही कर दिया। इन सभी पुराने कपड़ों से तुमने एकदम नए नवेले और शानदार कपड़े तैयार किए हैं। वाकई में काबिले तारीफ काम है तुम्हारा। होगा क्यों ना, आखिर बीवी किसकी है। <laughs> हाँ बेटा, ये बात भी बिल्कुल सही है।
Thank you so much. अब मैं यह अनारकली ड्रेसेस और ये खूबसूरत से लहंगे मेरी फ्रेंड की शादी में पहनूंगी। बहू, तुम इन सब कामों में कितनी माहिर हो। तुम अपना खुद का दुकान क्यों नहीं खोल देती? हाँ सोनाली, वहाँ तुम अपने हाथों से बनाए हुए सारे डिजाइनर ड्रेसेस बेच सकती हो। हाँ, वैसे आइडिया तो बहुत ही अच्छा है। ठीक है, तो तू कल से ही काम शुरू कर दे। वैसे भी मोहल्ले में हमारी एक दुकान है जो खाली पड़ी है, उसे रेंट पर देने की जगह तुम ही उसमें अपने ड्रेसेस बेचना शुरू कर दो। हाँ माँ जी, आज के ज़माने में जहाँ एक लड़की की शादी होने के बाद उसके ससुराल वाले उसे कुछ काम नहीं करने देते, वहीं आप लोग मुझे कितना सपोर्ट कर रहे हो। दिल से thank you माँ जी। सोनाली अब अपनी दुकान खोल देती है। वो दिन रात मेहनत करके अलग और हटके डिजाइन वाले कपड़े बनाकर बेचने लगती है। उसकी दुकान के ठीक सामने नुपुर नामक एक लड़की की कपड़े की दुकान होती है, लेकिन सोनाली की दुकान खोलने की वजह से नुपुर की दुकान पर काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ता है और उसके ग्राहक कम होने लगते हैं। एक दिन एक माँ बेटी नुपुर की दुकान पर आते हैं। ये देखिए, शादी के जोड़े की ये सुंदर सुंदर डिजाइन है मेरे पास। आलिया भट्ट से लेकर परिणीति चोपड़ा तक सबने वाइट लहंगा ही पहना था, उन्हीं की तरह है ये। It's very trending. अरे काहे का ट्रेंडिंग, तुम्हारी अक्ल वक्ल ठिकाने पर है कि नहीं? शादी है, किसी का अंतिम संस्कार नहीं जो सफेद कपड़े पहनकर करने चले जाओ। हाँ माँ, शादी में मुझे लाल या हरा जोड़ा ही पहनना है। ये हो क्या गया है सबको? सेलिब्रिटीज को देखकर सब उन्हें कॉपी करने लगते हैं। हमारे कल्चर और ट्रेडिशन का तो कोई महत्व ही नहीं रहा। अरे हमारी संस्कृति का तो लिहाज करो, जमाने को बिगाड़ कर रख दिया है इस आलिया कालिया ने। तभी उस दुकान से बाहर आने पर उन दोनों माँ बेटी की नज़र सोनाली की दुकान पर जाती है। अरे माँ, वो देखो, उस दुकान की तरफ तो हमारी नज़र ही नहीं गई। उसमें तो एकदम बढ़िया बढ़िया डिजाइन्स वाले लहंगे हैं, और तो और उनके पास तो लाल और हरा वाला भी लहंगा है। हाँ बेटा, चलो, इस मनहूस दुकान में तो राजनीति, परिणीति और आलिया कालिया के अलावा और कुछ नहीं रखा। चलो। फिर माँ और बेटी दोनों सोनाली की दुकान में जाते।
जहाँ पर उन्हें भारतीय संस्कृति को मद्देनजर रखते हुए सोनाली द्वारा बनाए गए अनोखे डिजाइन्स मिलते हैं। ये देखिए, ये डिजाइन्स आप पर बहुत जचेंगे। आप मारवाड़ी हो ना, तो आपके ट्रेडिशन को भी ये काफ़ी झलका रहा है। सच में बेटा, ये डिज़ाइन तो बहुत ही सुंदर है। मुझे तो ये दुकान बहुत अच्छी लगी। माँ, मैं तो ये लाल वाला लहंगा ही लूँगी। आप तो बहुत ही अच्छी डिज़ाइनर हो। कितने सुंदर सुंदर लहंगे हैं आपके पास। वाह, सच में मज़ा ही आ गया। ये सारे लहंगे मैंने अलग अलग कपड़ों को मिलाकर यानी अपसाइकल करके बनाए हैं। कुछ साड़ी से है, कुछ कुर्तों से और कुछ शर्ट से बनाए हैं। वाह, अमेजिंग। सोनाली की दुकान की तरक्की से अब नुपुर की दुकान पर कुत्ता तक दुम हिलाते हुए नहीं आता। एक दिन सोनाली और इंदर कहीं घूमने चले जाते हैं। इंदर ने तो कहा है, जल्दी से तैयार होकर जंगल के पास वाली नदी के लोकेशन पर आ जाना। उसने मेरे लिए आज नाइट सरप्राइज प्लान किया है और आज वो मुझे इस सुंदर सी नाइटी में देखकर तो फ्लैट ही हो जाएगा। <laughs> सोनाली होटल के रूम में नाइटी पहनकर सजने लगती है। वो नाइटी भी उसने खुद ने ही बनाई होती है, लेकिन बाहर जाने से पहले ही उसकी नाइटी एक ड्रॉवर में अटक जाती है और वो फट जाती है। अरे नहीं, ये क्या, मेरी नाइटी तो फट गई। मैंने कितने प्यार से बनाया था इसे, अब मैं क्या पहनूंगी? इंदर के तो मैसेज पे मैसेज आ रहे हैं, अब इतनी लास्ट मिनट पर मैं क्या करूं? सोनाली बहुत परेशान हो जाती है। वो आसपास कपड़े ढूंढती है जिससे वो कोई नाइटी बना सके, लेकिन उसे कुछ भी नहीं मिलता। होटल रूम के बाहर देखने पर उसे ढेर सारी घास नजर आती है और उसके साथ फूल और पत्ते भी होते हैं। चलो अब मुझे इसी से कुछ बनाना होगा। सुई धागा तो हमेशा मेरे बैग में ही रहता है। भगवान जी, अब सब आपके हाथ में है, प्लीज इस नाइटी को अच्छा बना देना। मैंने इससे पहले घास और फूल पत्तों की नाइटी कभी नहीं बनाई। फिर सोनाली फटाफट से एक बेहद ही खूबसूरत घास की नाइटी बनाती है और वो पहनकर वो नदी किनारे जाती है। इंदर तो सोनाली को उस नाइटी में देखकर पागल ही हो जाता है। वाह सोनाली, तुम इस घास की नाइटी में क्या लग रही हो, कितनी सुंदर है ये, amazing. Thank you so much Inder.
फिर सोनाली और इंदर नदी के पास ही रात भर बैठकर बातें करते हैं और अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं। सोनाली के घास की नाइटी की फ़ोटो सोशल मीडिया पर पोस्ट करने के बाद वो काफ़ी फ़ेमस हो जाते हैं और उसे अब ढेरों ऑनलाइन ऑर्डर्स भी आने लगती है। इंदर, मुझे एक साथ 200 घास की नाइटी की ऑर्डर्स आई है। वाह, कॉन्ग्रेचुलेशन सोनाली। सोनाली अपनी घास की नाइटी को दुकान में भी बेचने लगती है और खूब मेहनत करके वो आगे जाकर एक बहुत बड़ी फ़ैशन डिज़ाइनर बनती है। अंजलि अपनी सास कोकिला के साथ रहती है। अंजलि का पति गौतम अमेरिका में नौकरी करता है, लेकिन उसकी माँ और बीवी भारत में ही रहते हैं। कोकिला किसी हिटलर से कम नहीं होती। वो अपनी बहू का दिन रात खून चूसती रहती। अरे अंजलि बहू, तू अभी तक यहाँ घोड़े बेचकर सो रही है। चल उठ, तुझे दो मिनट भी आराम नहीं करना है। दुनिया भर के काम पड़े हैं और तू यहाँ पर घोड़े बेचकर सो रही है। अरे यार, सोने दो ना माँ जी, क्यों मेरी नींद की दुश्मन बन रही हो? मुझे यहाँ सोए अभी तो बस पाँच मिनट ही हुए हैं, थक गई हूँ मैं माँ जी। अच्छा महारानी, रुक जा, अब मैं तेरी थकावट ही दूर करती हूँ। फिर कोकिला बाथरूम में जाकर एक पानी से भरी बाल्टी में ढेर सारे बर्फ के टुकड़े मिलाती है और वो बर्फीला ठंडा पानी वो अंजलि के ऊपर डाल देती है, जिससे अंजलि ठंड से कांपने लगती है। हाँ, माँ जी, ये क्या बदतमीजी है? आपने मुझ पर ये ठंडा पानी क्यों डाला? क्योंकि तू नींद में घोड़े बेचने में इतनी मगन हो गई थी कि तुझे कामकाज की कोई चिंता ही नहीं रही। माँ जी, पाँच मिनट हुए थे बस मुझे आराम करके, लेकिन आपसे मेरा पाँच मिनट आराम करना भी हजम नहीं होता। कितनी पापी हो आप, छी, आप तो इस धरती पर बोझ हो माँ जी। अरे ओ राखी सावंत की फर्स्ट कॉपी, अपनी बकवास बंद कर, वरना यहीं पर उल्टा टांग कर पिटाई करूंगी तेरी मैं। चल अब काम कर, आई बड़ी। शादी के लिए रिश्ता तय करने आए थे तब आपने मुझसे कहा था कि आप और मैं, हम दोनों भी गौतम के साथ अमेरिका जाएंगे। इनफैक्ट गौतम ने तो हम दोनों की भी टिकट्स बुक कर दी थी, लेकिन आपने तो मुझे यहीं पर रोक लिया और कहा कि थोड़े दिनों बाद जाएंगे, लेकिन वो दिन अब तक नहीं आया। क्यों रे, तुझे क्या इतनी पड़ी है अमेरिका जाने की? अमेरिका में क्या कोई बेशकीमती खजाना रखा है क्या, उल्टी खोपड़ी वाली चुड़ैल? हाँ तो हे मेरा बेशकीमती खजाना, मेरा गौतम मेरा पति, वो किसी खजाने से कम थोड़ी है। चल चल, बहुत हो गई तेरी नौटंकी। पहले तू घर के सारे काम निपटा ले, फिर देखना अमेरिका जाने के सपने। कोकिला हर बार बेचारी अंजलि के अरमानों पर पानी डालती रहती और जब भी वो अमेरिका जाने की बात करती तभी कोकिला बात को टाल देती। एक दिन अंजलि गौतम से वीडियो कॉल पर बात कर रही होती है। गौतम, तुम्हारी माँ ने मेरे साथ बहुत बड़ा स्कैम किया है। उन्होंने मुझे झूठ बोलकर यहाँ इंडिया में ही कैद कर रखा है। मुझे तुम्हारे साथ वक्त बिताने का कितना मन करता है, लेकिन मुझे किसी जेल की कैदी की तरह यहाँ रहना पड़ रहा है। अंजलि, मैं चाहूँ तो तुम्हें अभी आ बुला सकता हूँ, लेकिन माँ, माँ के कारण मैं कुछ नहीं कर सकता। अरे ऐसे कैसे तुम कुछ नहीं कर सकते? तुम अपनी माँ से बात करके तो देखो गौतम, प्लीज़। यहाँ एक मिनट काटना भी मुश्किल हो गया है मेरे लिए। ठीक है अंजलि, तुम्हारे लिए मैं माँ से बात करके देखता हूँ। गौतम अपनी माँ से अंजलि को अमेरिका भेजने की बात करता है, लेकिन वो उसकी एक नहीं सुनती और तुरंत फोन कॉल कट कर देती है। माँ जी, आप इतनी बुरी हो सकती हो, ये मैंने कभी सोचा नहीं था। कितनी कठोर दिल हो आप। बस मुझे अपनी गुलामी करने के लिए बहू बना के लाया है आपने। ओ चांडाल कलमुही करमजली, ज्यादा चपड़ चपड़ मत कर। हाँ, मैं जानबूझकर तुझे अमेरिका नहीं ले जा रही हूँ, क्योंकि वहाँ मेरा कोई नहीं है सिवाय मेरे बेटे गौतम के। गौतम दिन रात बस काम में ही बिजी रहता है। मेरे गिने चुने रिश्तेदार, मेरी सहेलियां और पहचान वाले लोग सब यहीं पर हैं, तो मैं वहां जाकर क्या करूंगी? अरे आपको नहीं जाना तो आप मत आइए ना, मुझे तो जाने दीजिए। आपको आपके बुरे कर्मों की सजा तो मिलकर ही रहेगी माँ जी। आपने मेरी भावनाओं को चकनाचूर करके रख दिया है। कौन सी सास ऐसा करती है भला, बताइए मुझे। अंजलि अपने कमरे में चली जाती है। कोकिला की अनुमति के अलावा अंजलि अमेरिका में अकेले भी नहीं जा पा रही थी। अंजलि को रोज अपने कमरे में गौतम की कमी महसूस होने लगती है। एक दिन अंजलि की तबीयत बहुत खराब हो जाती है। उसे बहुत तेज बुखार होता है। डॉक्टर घर पर आकर उसे 24 घंटे रेस्ट करने के लिए कहते हैं। अंजलि चलने बोलने की हालत में भी नहीं होती। कोकिला जी, आपकी बहू बहुत कमज़ोर हो गई है, उसे बहुत आराम की ज़रूरत है। अगर वो आराम नहीं करेगी तो वो ठीक नहीं हो पाएगी। अरे ऐसी कौन सी बीमारी ने जकड़ लिया है उसे डॉक्टर बाबू? क्या तुम भी हिल डुल तो सकती है ना वो? नहीं, उनकी बॉडी पूरी तरह से कमज़ोर पड़ चुकी है और अब उनमें जरा भी ताकत नहीं बची। शायद से ये सब ज़्यादा काम और साथ ही मेंटल स्ट्रेस के कारण हुआ है। उन्हें अपनेपन की सख्त ज़रूरत है, उन्हें प्यार की ज़रूरत है। कोकिला अब अकेले ही सारा काम करने लगती है और छत पर कपड़े सुखाते सुखाते उसका अचानक से पैर फिसल जाता है और वह छत की चोटी से लटक जाती है। बचाओ बचाओ! अंजलि अपनी सास की चीख सुनकर बेहोशी और तेज बुखार के हालत में भी दौड़ी दौड़ी छत पर आती है और वो अपनी पूरी बची कुची ताकत लगाकर सास को छत पर वापस खींच लेती है। लेकिन सास को छत पर खींचने के बाद अब अंजलि की सारी शक्ति खत्म हो चुकी थी और इस वजह से वो वापस बेहोश हो जाती है। हॉस्पिटल में अंजलि को सलाइन लगाया जाता है। जीवन में पहली बार कोकिला अपनी बहू के लिए भावुक होती है। डॉक्टर बाबू, डॉक्टर बाबू, मेरी बहू वो ठीक तो हो जाएगी ना? उसे कुछ होगा तो नहीं ना? कोकिला जी, मैं और मेरी टीम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं। उन्हें अब अंडर सेवर मेडिकेशन रखा गया है। अब तक वो होश में नहीं आई है। कोकिला अंजलि के लिए दिन रात भगवान से प्रार्थना करती है और 24 घंटों के बाद अंजलि फिर से होश में आ जाती है और कुछ दिनों के बाद पूरी तरह ठीक होने पर कोकिला अंजलि के पास एक गिफ्ट बॉक्स लेकर आती है। अंजलि बहू, मुझे माफ कर दे बेटा, मैंने तुझ पर कितना अत्याचार किया, तुझसे कितना काम करवाया, तुझे तेरे प्यार तेरे पति से ही दूर रखा, लेकिन तूने शुरुआत से लेकर अंत तक अपना बहु धर्म निभाया। बेहोशी और बुखार के तपने के बावजूद भी तू मुझे बचाने आई। मुझे माफ कर दे बहू, तेरी इस हालत की दोषी मैं ही हूँ। नहीं माँ जी, ऐसा मत कहिए प्लीज। अंजलि, मेरी सारी गलतियों का पश्चाताप करने की बारी आ गई है। आज के बाद ये कोकिला मोदी अपनी बहू को जरा भी तकलीफ नहीं देगी। ये ले, ये तेरा तोहफा है। अरे इसमें क्या है माँ जी? फिर अंजलि उस गिफ्ट बॉक्स को खोलती है। तभी उसमें अमेरिका की दो फ्लाइट टिकट्स होती है। उन टिकट्स को देख अंजलि बहुत खुश हो जाती है। अमेरिका की टिकट्स? इसका मतलब हम अमेरिका जा रहे हैं? हाँ बहू, आज से मैं तुझे सारे बंधनों से आज़ाद करती हूँ और अब तेरे उड़ने की बारी आ गई है। हम जा रहे हैं अमेरिका। <laughs> ये और इस तरह अंत में कोकिला और अंजलि दोनों एरोप्लेन में सवार होकर अमेरिका चले जाते हैं और वहां पर वो तीनों एक खुशहाल और समृद्ध जीवन जीते हैं।